नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर अम्रिस्तर में दिन दिहाडे लूटेरों ने लूट की बड़ी वारदात को दिया अंजाम निची कमपनी के कारिंदे से साड़े दस लाक रुपई लूट होए फरार जल अंदर के थाना भारगब कम के धीनाती गली नंबर 13 में एक व्यक्ति की लाश मिलने से फैली संसनी पुलिस जांच में जुटी C.I.A. स्टाफ जल अंधर की टीम ने एक नशात अस्कर को किया कापू एक किलो अफीम की बराबर अब हल चल विस्तार से अमरिस्तर की गुरु नानक देव युनिवस्टी के नस्दीक दिन दिहाड़े एक बड़ी लूट की वारदात को अंजाम दिया गया मिली जानकारी के मताबिक एक नीची कंपनी के पैसे एकठा करने वाला एक नौजवन जो की कैश एकठा कर रहा था उससे लगबग चार नौजवन द्वारा आंखों में मिर्ची डाल कर तेज़दार हत्यारों से वार कर लगबग साड़े दस लाक रुपए लूट कर फरार हो गए वही घटा की सूचना मिलते ही पुलिस अधिकारी भी मौके पर पहुँच गए और आसपास लगे CCTV कैमरे चक करने शुरू किये इस मौके पर एक परत्यक्ष दर्शी ने बताया कि वह कबीर पारक गुरुनानक देव युनिवस्टी के नजदीक से सवारियां बैठा रहे थे इस दुरान उन्होंने देखा कि चार नौजवन एक नौजवन पर दातर से हमला कर रहे थे उनके हाथ में पिस्तॉल भी पकड़ी हुई थी और लोग आसपास खड़े होकर तमाशा देख रहे थे पीडित नौजवन की पहचान शरंजीत सिंग के तौर पर हुई है जिसे उपचार है तो अस्पताल में भरती करवाया गया है इस मौके पर ACP सुरेंदर सिंग ने कहा कि उन्हें सूचना मिली थी कि गुरुनानक दिव युनिवस्टी के नजीक एक नौजवान से लूट हुई है फिलहाल वे मामले की जाँच कर रहे हैं और आसपास लगे CCTV केमरों की फुटेज खंगाल रहे हैं ताकि सच्चाई का पता चल सकी अमरिसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट अब जाए आसे कभी आपारकाली साइट ते जा रहा है तीक है इस इसर मिन राज एन आने मोट साल एक जाने ने गाड़ी ला देता थे पिछों सा रखाए जाने बात एतिया मेरे किसे जाके तरन के रहाए सी इसर पराणी चूंगी यह ठीक है नारंग बेकरी देबाद पार जी किन्न जाने चार जाने तियनन ने दातर दुतर मारे मैं पर दोना बैग नहीं चड़े आपना पिछल गड़ी ने पिस्टट गड़ी ते फिर पर मैं आपना बैग बचागे तो मिलके बैक शाट भिता माने। वह उनना हम ला लागी तो क्या माराः तो लागारे हैं। कि यह घगा सर दातर मारा रही ने। सर बाहन हमारा है कभी बाहन तो लाकाच मारे ने। वह थे कैस्ट लागे ने टीक है। सब्स्कार को पूण दो कीशिए गोलिगाली डेंडा नीत ने हम दम केर गोलिगाली मुने पदा कि गोलिटा नी वराके बाकि मिननो यह गड़ा कर कुछ आरें बच्ची आपके वीडियो बड़ें नीवड़ा थे और अथा वक्तुना जैडें आण भीलिया कोई गोलिगाली चाली या ख़ पता लगी जोन्दा है कोई अपने वीडियो मन आ रहा रहा है कि को इड़ीयन कैश्मेंट कमपनी यह घो हो इदास दें है जी वरिफाइग का रहे हैं तो इस देड़े हैं कर दो पर दर निवेस्टिगेशन जी क्लीर होएगा ते दो मुंडिया को दातरी ही ओ दातर मुंडे नूँ दातर मारंडे ही जिनना जुना अपा उत्थो मैं टेंपू आहनू लगा तो सुवारिया काल पेगे मिन दो शेती जाना पाँ ते ओंडा जिननों मुंडे तो निकल कि यह देते कोई निवेखन देखन देखने ही तुमाशा वेगजे लोगी वेंदें दे खिंदे नो जबांस लोग पाजी चार मुंडे ही है क्या कोई कोई सोला सतना साल दी होना दी मुंडे आदी कितर नूब बाई जा आए यहानू आँ आउट साट गे सदे बाचे पजा कि लाग़ा ने काम कर रहा है डिली रपोट कर रहा है सई त्रिक कोई गालबात नहीं होई लेकन अधिन देखने पिछल लगे ने पतने किल दी है तो पिछल लगे उन्हों नहीं वाच होई होई जालंदर के थाना भारगव कैंप के अधिनाती गली नंबर 13 में एक व्यक्तिकी लाश मिलने से संसनी फैल गई लाश बरामत होने के बाद पारिवारिक सदस्यों की और से हंअगमा किया गया इस दोरान मृत्तक की रिष्टदार ने आरोप लगाया कि जहां से व्यक्ति की लाश बरामत हुई है वहाँ पर लोग आकर नशा बेचते थे उन्होंने अरोप लगाया कि पुलिस की और से नशेडियों के खिलाफ कोई कारवाई नहीं की जा रही विघटना की सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंच कर लाश को कबजे में लेकर पोस्ट माटम हेतु बिजवा दिया है और मामले की जांच की जा रही है जालंदर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट की नामत वाटा मेरा गूल्शन जागए जा रही है की जाड़े मन्जीत काला और इनाद बिदादना मान सेंग डिरी वाला जी और बड़ा ही अच्छा प्रवार से वोती अनदा असरसलोग सी लाखे में चेंग पर आज अचन जेड़ी एक पता लगया कोन वी जैठ्थ होगी है वसी आप है रहा आना क्योंकि बड़ा वदा सुबा आप मुल्ड़ा अच्छा थी मिला पड़ा सुपा रही है तो आप पर मुशूस हो रहे कि आजे उल्ड़ा हड़ा आपर आया तो इन्हें कहीं कारण द सब्सक्राइब कोई केंदें कि नशाव ओर्डोज ना होया है तो तो मुझे चागव गए रहा बाहर आए आ रही है एक तो फ्रेंड सर्कल देवेसी इते मीड़ी दिकान थी मलेवरे कह रहे ने क्या जितन हो एक तो उन्हों गालों चुखला आनी जासे ता तूज्या किते सब्सक्राइब करते हुए इंस्पेक्टर इंद्र जीत सिंग ने एक रोपी को काबू करने में सफलता हसल की है इस समंद में जानकरी देते हुए एसीपी क्राइम हरविंदर सिंग विर्क ने बताया कि वे पुलिस टीम के साथ गश्ट के दोरान धन मोहला मोड नस्दी के कहरी पुली जारंदर में मौजूद थे और पूरी सतरकता से संदिग्द व्यक्तियों की चेकिंग कर रहे थे इस दोरान धमोरिया पुल की और से एक व्यक्ति पैदल आता हुआ दिखाई दिया जिसने अपने दाइं हाथ में एक वचनदार लिफाफा पकड़ा हुआ था जो सामने खड़ी पुलिस पार्टी को देखकर एकदम से घबरा कर पीछे की और मुडने लगा जिसे पुलिस किये गए लिफाफे की तलाशी ली गई तो उसमें से एक किलो अफीम बरामत हुई जिसके खिलाफ थाना डिविजन नंबर तीन में एंडीपी एस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर उसे ग्रिफतार कर लिया गया है फिलहाल पुलिस ने रोपी से आगे की पूचता शुरू कर दिया है जिससे और भी कुलासे होने की संभाब ना है जालंदर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट मिजनल साथ स्लार कभीव संत्याल पते डी सीपी अंखर रिंदर सेंग वेड़ कर दी रेच्छंते सीए स्टाफ जिपीशने काना केरी पूरी इंदर बेदे ता नमलांगो ते नाकाल आया जी जित्ते हैं एक शक्की को अधेक्ट प्यक्तिरू का पुगिता जेदे को एक कि पंचाब सरकार की और से एक मोहिम चलाई गी है सरकार आपके द्वार इसे को रेकर पंचाब के मुख्यमंत्री के अपने विधान सभाश्यत्र धूरी में विजली विभाकी और से लोगों की मुश्किले सुनने के लिए एक कैम्प लगाया गया जिसमें विभाक के उच्चा दिखारी पहुंचे इस कैम्प में महिलाएं किसान अपनी समस्या लेकर आए किसी को घर में बिजली के लिए मीटर लगवाने की समस्या रही तो किसी को खेत में ट्यूवेल लगाने के लिए बिचली विभाक के दफ्तरों के चकर लगाने पड़ रहे हैं या फिर धान के सीजन में किसानों को जो हर वर्ष एक बड़ी मुश्किल पेशाती है जब खेत में बिचली का ट्रांस फार्म खराब हो जाता है तो उसको दुबारा से बिचली विभाक से लेने में कई दिन निकल चाते हैं जिससे किसानों की खेत में खड़ी धान खराब हो जाती है उकत सभी समस्याओं समंदी विभाक के अधिकारियों का कहना था कि उन्होंने पहले से ही मुश्किल आती है तो जैसे ही वे बिजली विभाग के दफ्तर आएगा तो उसको वहां से वो ट्रांसफार्मर दे दिया जाएगा संगरूर से हलचल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट असी आया चाने है जी साड़ी लाइट नी है कि सारा कुछ है बोटा रासन काट सब कुछ बने अगया लेट नूपांचाल साल हो गए साड़ी थाउंते केवल पैगी जी बहुत दुखियां मीटर भी पट्ट्या जन्दा है कोई लाइट निया खुडी ग्यार मीच पाड़ द गञाद नहीं थाका colocar लुका? pencil 2016 कणेक्शन अप्लाइगेता सी कि ये और पैसे पड़ारा भी सारा को पढतासी आजिए ते कुछ नहीं लगया है अपना अपने गागनामोगिनाइस की ता यह केंपानों किसे भी किसम दे ब्जीद्री नाल दी कोई भी समस्यार जाहे बेल मेशली जाहे लेकी धी अटॉप ही द्वार ओदे अधिनिया सीजडिये हैं मुखमंतरी सावधी रहनुमाई देवेच जो और्गिनाज कीते हैं कैम्प ओदे मुतल्ग असीथे आए हैं जो भी समस्या होगी बिजली दी लोग कांदी वो सारी यह सुनिया जानगी है कोशिश करांगे कि ओ टारा भी जेता नाल नाल हो साकता नाल नाल करांगे अधरुवाज थोड़ा समय लगेगा ते थोड़े समय बाद भी सारा नंगी कोशिश करांगे अज तूरीव खे बिजली बोर्दे ड्रेक्टर साब ते उच्चेद कारियत थे पहुंचे ने ते पूरे हलके दिया जडिया बिजली नाल सबंदत समस्य आवाने लोका निया उना नू हल कर लई अज तूरीव खे पहुंच रहने जिस तरह मान साब ने कहा सी के आपकी सरकार आपके द्वार ओदे तहत आज बिजली बोर्दे जिनने भी मुश्कला ने हलके दिया लोका निया ओज इते बैठके हलके दिया जाने गिया एससे तरह पहला कही बहुत पिंडा दे विच दूसरे डपार्टमेंट दे कैंप लगाये गये इस तरह एके करके हर डपार्टमे विदेश भीजने के नाम पर लाखो रुपए की ठगी कर बाद में या तो नकली वीजा दे देता है या पासपोर्ट भी अपने पास रखकर लाखो रुपए एंठ रेते हैं ऐसा ही एक मामला चालंदर के भोगपुर से सामने आया है जहां विदेश भीजने के नाम पर 9 ल लेकर ट्रेवल एजन्ट ना तो विदेश भीज रहा है और ना ही पासपोर्ट और पैसे वापिस कर रहा है एससपी दिहात को दी शिकायत में परमिंदर सिंग ने कहा कि भोगपुर के रहने वाले ट्रेवल एजन्ट गुरमेल सिंग उर्फ बब्बु बुटर ने सिंग ने एससपी को दीगी शिकायत में ये भी कहा है कि उसके ससुर पंजाब पुलिस में थी जिने दस साल का वीजा देने की बजाए दो साल का वीजा ही दिया क्या उसमें भी टिकेट के पैसे उसने खुद खर्च किये तो वहीं ट्रेवल एजन्ट ने कहा है कि अगर उस के उपर मामला दर्च करवा दिया जाएगा इसलिए प्रमिंदर सिंग ने पुलिस से गुजारिश की है किस पर बंती कारवाई की जाए और उनके जो पैसे लगे हैं उसको वापिस करवाया जाए जालंदर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट परमिंदर सिंग बजी की काला जाए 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 के साथी टेतरी सोब्ट के सब्स करवाया जाए तो बाच दो साल टार से लगा मेरिश करवा रहे जाए तो बाच असाना यापर और आलरत उसक किवा है यहां दो जने रहे गांगे तो जने किने पैसे तेसे तोसे की नाय कित दर रहन वाला वजब दो ने पच्छा रहा है तुछ यह पंड़ व्रति पैंट पुट्रां परजब आप ते पुलिस नो कमप्लेंट किती तुछ ताव नवार गोंगए टेप्टी शाव ते प्याने त की केंदे पुलिस हुदा की काह रहा है और साले केंदे कोई नहीं नहीं हुना दोड़े थे न अब तेता कभ लामा के तुसी अपने परूफान जान दो तो अटे रहे हैं रहा है वेल जानट्रा वह इंट्टा वही ता टीकालो यह से वह जान जान आए पाजी कोना चाल दे ल पंचाब ट्रेक्टर डीलर एस्सोसेशन की और से संग्रूर में एक प्रेस वारता की गी जहां पंचाब भर से आई ट्रेक्टर डीलरों ने कहा कि पहले उनके ट्रेक्टरों की आरसी बनाने के लिए जो सिक्योरिटी फीज थी वे एक लाक रुपए थी जिसको बढ़ा कर अगरी कल्चर में आता था उसे अब कमर्शियल कर दिया गया है कार और दूसरी मोटरिसाइकल की आरसी बनती है जितनी उनकी सिक्योरिटी फीज है उतनी ही ट्रक्टर की कर दी गई है पिछले नौ महीनों में जिन किसानों ने नए ट्रक्टर करीदे हैं उनकी आरसी नहीं बन पा रही है उसकी समय सीमा भी समाप्थ होने वली है सरकार के साथ उनकी बाच्चे हो चुकी है लेकिन इसका हल नहीं हुआ है इसलिए वे चाहते हैं कि इसे पहले जैसा ही कर दिया जाए क्योंकि ट्रक्टर डीलर ज्यादा पैसे वाले नहीं होते क्योंकि ज्यादा ट्र एक वर्ष में कम से कम 50 ही बिकते हैं और इसके साथ जिन किसानों ने अपनी सब्सीडी लेनी होती है जितनी देर तक ट्रक्टर का बिल और आरसी नहीं बनेगी तब तक उन्हें सब्सीडी नहीं दी जाएगी तो वहीं किसान भी परिशान है वे निया ट्रक्टर लेने से गु के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट और अब अंत में हल्चल की कतिविदियों पर एक नजर फिर से अम्रिस्तर में दिन दिहाडे लूटेरों ने लूट की बड़ी वार्दात को दिया अंजाम निची कंपनी के कारिंदे से साड़े दस लाक रुपई लूट होए फरार जालंदर के थाना भार्गव केंप के धीनाती गली नमबर 13 में एक व्यक्ति की लाश मिलने से फैली संसनी पुलिस जांच में जुटी CIA स्टाफ जालंदर की कीम ने एक नशात अस्कर को किया काबू एक किलो अफीम की बराबर इसके साथ ही अब तक की गती विधिया समाप्त होती है और तासा चौनकारी के लिए देखते रहे हल चल झालन हो झालन है झालन है